नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों यहाँ पर बहुत ही बुरी खबर है राजस्थान कांस्टेबल विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने एग्ज़ाम दिया तो रिजल्ट की आस में थी। परीक्षा परिणाम की आज सुनवाई थी दोस्तों High Court के अंदर, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिससे हमें कोई खुशी मिले। दोस्तों 11 फरवरी तक परीक्षा परिणाम को दोस्तों टाल दिया गया है। यहाँ पर स्पष्ट रूप से हमें दिखाई दे रहा है दोस्तों कि परीक्षा परिणाम को लेट करने की तैयारी में है सरकार। कुछ हमें करना होगा इस वक्त दोस्तों, एक ट्विटर अभियान हमें चलाना होगा जिसके चलते ही हमारा कुछ फैसला हो सकता है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारे परीक्षा परिणाम में काफ़ी देरी दोस्तों होगी। इसके चलते दोस्तों हमारी जो फिजिकल की तैयारी उसमें भी दिक्कत आ रही है। साथ साथ किसी और एग्ज़ाम की अगर हम तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी हमें प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि हमारा माइंड डबल हो जाता है कि कहीं परीक्षा परिणाम जारी कर दी जाए तो हम एक फिजिकल को अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँ, कहीं ना कहीं दूसरे एग्ज़ाम की भी तैयारी अच्छी कर पाएँ अगर कुछ अनाउंस हो जाता है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अगर आप सब मिलकर एक ट्विटर अभियान चलाते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों फैसला हो सकता है, वरना आप समझ सकते हैं कि देरी कितनी भी हो सकती है। अगर हम यूं ही बैठे रहें और इंतज़ार करते रहे तारीख और तारीख का, तो दोस्तों तारीखें तो आती रहेंगी लेकिन रिज़ल्ट जारी नहीं किया जाएगा। तो मैं आप सभी को आगाह करना चाहता हूं कि रिज़ल्ट में देरी करने की पूरी तैयारी सरकार की। अभी जाग जाइए, एक ट्वीट अभियान चलाइए जिससे कि सरकार को पता लगे और वो जागे और जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी करवाने के पक्ष में हो। करता हूँ मेरी बात आप समझे होंगे, तो जल्द से जल्द इन बातों को अमल कीजिए दोस्तों अगर आपको रिजल्ट लेना है जल्दी से। तो मिलते हैं इसी के साथ, लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। कोई भी डाउट, किसी भी बात से डिस्कशन करना तो आप कर सकते हैं। नीचे सारे सोशल साइट के लिंक दे रखे हैं, पर्सनल आपसे बात करेंगे और आपको कुछ सॉल्यूशन ज़रूर बताएंगे क्या करना चाहिए इस वक्त। चलिए मिलते हैं इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत।